हलो गाइस वोकम बैक तो दे चैनल और आज हम बात करने वाल हैं MMA के टॉप टेन रिचेस्ट फाइटर्स के बारे में बिना कोई देरी के लिस्ट चुरू करते हैं 10 पोजिशन पर आते हैं Tito Ortiz जिनका नेट वर्थ है 15 मिलियन डॉलर्स Tito Ortiz UFC के लाइट हेविवेट चैंपियन रहे चुके हैं और UFC के हॉल अफ फेमर भी है चेल सौनन के साथ जो उनका बैला टॉर में दो फाइट हुआ था उसके कारणों ने बहुत फेम और पॉबलिसिटी मिला नमर नाइन्थ पोजिशन पर आते हैं Randy Couture जिनका नेट वर्थ है 17 मिलियन डॉलर्स Randy Couture जो कि एक रेसलर थे वो UFC के पहले ऐसे फाइटर से थे जो दो डिविजन के चैंपियन थे लाइट हेविवेट चैंपियन और हेविवेट चैंपियन अपने प्राइम में वो बहुत ही फियर्ट फाइटर थे और अपने ब्रूटल नॉकाउट्स और ब्रूटल रेसलिंग के लिए जाने जाते थे नमबर एट्थ पोजिशन पर आते हैं वांडरले सिल्वा जो की प्राइट के फाइटर थे और उनका नेट वर्थ है 18 मिलियन डॉलर्स वांडरले सिल्वा बहुत ही फियर्ट फाइटर थे और अपने स्ट्राइकिंग के लिए और जीट्सू के लिए जाने जाते थे बहु नमबर एट्थ पोजिशन पर आते हैं एंडर्सन दस्पाइडर सिल्वा जिनका नेट वर्थ है 18 मिलियन डॉलर्स अंडर्सन सिल्वा मिडल वेट डिविजन के चैंपियन थे यूफसी के और बहुत ही अच्छे फाइटर थे और अभी तक यूफसी के वन अव ग्रेटेस् चैंपियन थे लाइट वेट डिविजन और वेल्ट वेट डिविजन अपने प्राइम में वह बहुत ही अच्छे फाइटर थे और उनका जूजिट्सु गेम अभी तक का वन अव बेस्ट जूजिट्सु गेम ऑफ यूफसी है नमबर फोर में आते हैं ब्रॉक लेस्नर जि ने रेस्लिंग के लिए बहुत जाने जाते हैं नमबर फोर्ड पोजिशन पर आते हैं जीएस्पी जिनका नेट वर्थ है थर्टी मिलियन डॉलर्स जीएस्पी इस कॉमनले रिगाड़ेड़ेड अस वान अव बेस्ट फाइटर्स अफ आल टाइम एंडर्सन सिल्वा के मिलियन डॉलर्स वह बैजिलियन जूजिट्सु के ब्लैक बिल्ड थे और बहुत ही बहतरीन फाइटर थे और नमबर वान पर आते हैं दो नोटोरियस कॉनर मेक ग्रे गर्ड जिनका नेट वर्थ है 115 मिलियन डॉलर्स बहुत ही अच्छे फाइटर है वह टूएट डिविज और लाइट डिविजन और जिस भी फाइट में वह फाइट करते हैं जिस भी पेपर वीव में वह फाइट करते हैं वह पेपर वीव रिकॉर्ड तोड़ देता है तो अपुले आपको यह लिस्ट पसंद आया एंड सब्सक्राइब एंड आल बी बैक